दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं अभी कुछी दिनों में टीचर्ज डे आने वाली है तो टीचर्ज डे की इस मौके पे अगर आप अपनी टीचर्ज के फॉटो के साथ इस तरह की स्टेटर्स एडिटिंग करना चाहते हैं तो फैंस बने रहे हैं मेरे वीडियो के साथ और फैंस मेरे वीडियो को लास्त तक देखिएगा वरना आप सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे फैंस तो फैंस चलिए आज टीचर्ज डे की स्टेटर्स बनाना सीख लेते हैं तो चलिए दोस्तो काइन मास्टर अप्लिकेसन ओपेन कर लेते हैं तो आपको यहां प्लस ओप्षन पे क्लिक करना है उसके बाद आपको यहां से दो किस इमेज HEL Dukar करना था तो आप अपने जो भी इमेज सेलेट करना चाहते हैं आप कर लीजेगा मैं यहां से कुछ इमेज सेलेट कर लेता हूँ तो जैसे कि आप देख पार हैं मैंने यहां पर इमेज सेलेट कर लिया है तो आपको क्या करना इमेज की लेयर पे क्लिक करना है और आपको इस option पे click करना है करने के बाद आपको यहाँ पे end position पे click करना है और इस तरह थोड़ा था आपको zoom कर लेना है और okay कर देना उसके बाद next image को देखना है तो इससे भी आपको adjust करना है तो आपको image की layer पे click करना है और आपको इस option पे click करना है करने के बाद end position पे क्लिक करना है और इस तरह से आपको जूम करना है और start position पे आपको क्लिक करना है क्योंकि यह adjust नहीं है तो इस आपको adjust कर लेना कुछ इस तरह से और O.K कर लेना गाइस उसके बाद निक्स्ट इमेज को आपको देखना है तो इसे भी NOT a precisa पर SCAA kिलिक करना होगा तो को इस option पर क्लिक करना ऊब से थोड़ा सा एंड ड्ध dolina उसके बाद end पोईशन पर क्लिक करना और जूम कळ लेना तो आपको कर लेना तो गाइज मैंने यहां पे सारे इमेजरे कर लिया है करने के वड़र आतकतakah क्या अटो इमrinaireवेस की इसकी बीच में어야 सब्सकों हो रहा हो आपको यहां पर क्लिक करना और आपको टनाजेस goose Ridge करना और यहां पर यहां पर आपको यह स्लाइट इस trangion effect को यहां पे आपको add कर लेना गास और इसकी speed आपको 1.5 यही रहने देना है तो मैं सारे पर यही transition effect add कर लेता हूं Okay guys मैंने सारे पे उस trangion effect को add कर लिया है उसके बाद आपको क्या करना है आपको layer पर touch करना है मेडिया पर जाना है और आपको यहां से green screen template add कर लेना है इसकी link आपको वीडियो के description मिल जाएगी तो guys मैंने template यहां पर add कर लिया है तो आपको site पर इस option पर click करना है यहां पर click करने के बाद first वाले पर click करना और इसे full screen कर लेना कुछ इस तरह से और okay कर लेना है उसके बाद आपको template की layer पर click करना है और site पर एक option आपको so होगी chroma की तो इस option पर आपको click करना इसे enable कर देना है और अच्छा सा add जेस कर लेना इस तरह से और okay कर लेना guys तो guys यहां तक मेरी video बन चुकी है तो आपको थोड़ा सा यहां देख लेना जैसे कि यहां पर यह तो आपको लाश वाले image को थोड़ा सा बढ़ा देना इस तरह से जिसमें यह बराबर हो जाए template की साथ और okay कर लेना guys तो guys finally यहां पर मेरी video बन चुकी है मैं यहां पर video आपको प्ले करकर दिखाता हूँ तो guys देखें वीडियो पर काफी अच्छा effect आरा देखने में बड़ा ही मस लग रहा है और यह teacher's day की status आप काइन master से इस तरह से ही बना सकते हो guys और export करने के लिए guys आपको इस option पर क्लिक करना है इस option पर आपको क्लिक करना है करने का बार नीचे export बटन पर क्लिक कीजेगा यहां से यह export हो जाएगे अपकी gallery पर तो thank you guys for watching this video और जाते जाते मेरी video को एक like कर दिना और चैनल पर नए हो तो subscribe कर लेना guys तक की इस तरह की और भी नई video आपको मिलती रहे guys सबसे पहले तो guys मिलते हैं किसी और मज़दार सी video के साथ तब तक के लिए अलविदा